गुद्वरीं दोस्तों मैं सुरज यादव गुगल वीजन चैनल में आपका स्वागत है और कल हम लोग थ्री बेसिक टर्म को देखे थे वाटर कंटेंट वाइड रेशियो और पोरोसिटी कल हम लोग बोले थे कि रिलेशन देखेंगे उसमें पोरोसिटी और वाइड रेशि चाहते हैं ताकि उसको फॉर्मुला कॉंटेंट हो जाए तो उसको परने में सुधा होगा इसलिए हम जितने भी सारे बेसिक टर्म है उसको हम फिनिस कर लेना चाहते हैं उसके बाद हम लोग रिलेशन्सी को हम लोग देखेंगे चोथा बेसिक टर्म है डिग्री ऑफ है क्या यह रेसियो है इट इडा रेसियो आफ वोलुम अ भॉलुम को आट तुड़ ऑफ द्वाईड में उप स्वbet में एक्सपुरेश किया जाता है डिग्री ऑफ सेचुरेशन का पाभ ईpptंता है जब एक डिग्री ऑफ निनस जीऊरसंट के बीच लाई करें जब degree of saturation 100% हो और जब degree of saturation आपका 0% हो degree of saturation जब 0 और 100% के बीच लाइप करेगा तो स्वाइल जो है partially saturated soil होगा और उस partially saturated soil के बारे में हम बताए थे कि जब भी partially saturated soil के बारे में हम चार्चा करें हैं तो वो तो 3-phase diagram शो करेगा जिसमें solid, water और air का existence होगा और जब degree of saturation 100% होगा तो वह saturated soil होगा और उसमे 2-phase diagram में शो करेगे और उस 2-phase diagram में solid और water का existence होगा और उसमें air का existence नहीं होगा degree of saturation जब 0% होगा तो वह dry soil होगा और उस 2-phase diagram में solid और air का existence होगा पात्मा बेसिक टर्म हम लोग बिल करते हैं air content air content is the also of ratio या it is the ratio of volume of air to the volume of void और air content में इसमें भी 3 case बनता है जब air content 0 हो air content 1 हो और air content और 0 और 1 के बीच हो air content 1 से greater exist नहीं करता है air content 0 और 1 के बीच ही लाई करता है और 3 case हम देखेंगे air content जब 0 हो जाए air content 0 होने का मतलब है air content का फर्मूला हुआ volume of air to the volume of void air content 0 कब होगा जब volume of air 0 होगा तो volume of void में water का existence होने के कारण soil हमारा saturated soil हो जाएगा इसको रखना नहीं है बस फर्मूला आप देखिए और फर्मूला में कहता क्या है कि उस हिसाब से आप को रिलेट कर सकते हैं उसी परकार है air content 1 होगा जब तब क्या होगा air content 1 का मतलब होगा जब volume of air और सुधा volume of void का यह वन कब होगा जब volume of air volume of void के बराबर हो जाए volume of air volume of void के जब बराबर होगा तो उस कि स्ट्रक्चर में शिर्फ और सिर्फ air का existence और solid का existence होगा उसके स्वाइल के स्टक्चर में एर का एक्जिस्टेंस होने के कारण वो सिर्फ वो स्वाइल ड्राय स्वाइल का लाएगा उसमें वाटर का एक्जिस्टेंस नहीं होगा क्योंकि इसको वन होने के लिए भॉलिम अफ वाइड को जाए बॉलिम अफ एर के इकल होना परेगा जिसके क कारण उसमें सिर्फ और सिर्फ dry soil काला आएगा और उसमें सिर्फ air का existence होगा, water का existence नहीं होगा, ठीक उसी परकार air content जब आपका 0 और 1 के बीच लाग करेगा, तो वो partially saturated soil होगा और वो थ्रीफ सेज diagram को शो करेगा, और उस case में, air water or solid, tino का existence होगा, एर कॉंटेंट वन से ग्रेटर नहीं हो सकता इसका एक्जिस्टेंस नहीं होगा छथा बेसित आर महम लोग बिल करते हैं एर भाइड से जिसको एने परसेंटेज से दिनोट करते हैं एर भाइड जो है इसको परसेंटेज इयर, बोल रहे हैं और उसी को हम एक जगह हम बताये थे के प्रसंटेज वाइड भी नाम से हम जानते हैं यह percentage air wide है जो ratio है volume of air का to the total volume का और वो आपका नाम था आपका porosity का जो उसको percentage wide से हम लोग जानते हैं इसका value लाई करता है 0 से 0% से 100% के बीच air wide लाई करता है और सात्मा basic term हम deal कर रहे हैं unit weight of soil unit weight बस यह basic term हम बता रहे हैं इसी के दार पर बहुत सारा unit term होगा उसको हम जानेंगे unit weight of soil को हम लोग gamma से denote करते हैं unit weight of soil gamma बराबर होता weight by volume weight को mass into acceleration due to gravity लिखेंगे और volume को भी से denote करेंगे mass by volume को हम जानते हैं कि density बोलते हैं महासरा volume को density लिखेंगे उसके बाद रो इंटु जी गामा बराबर रो जी यह बहुत ही यूज होगा यह कि गामा बराबर रो जी unit weight of soil रो इंटु जी अब यह जो है unit weight of soil का unit जो है newton per meter क्यों आया कैसे हम कैसे जाने कि इसका unit जो है newton per meter क्यों होगा क्योंकि density का हम unit जामते हैं कि kilogram per meter क्यों होता है और acceleration due to gravity का meter per second square होता है नाइंत क्लास में हम लोग यह newton के बारे में हम जाने थे कि वह newton करते कि इसको है कि आप एक kilogram के body पे अगर आप एक unit second में अगर mean one meter per second square का acceleration produce कर देंगे तो उसको one newton का amount हम बोलेंगे तो one newton यहाँ पे आप देख रहे है kilogram per meter की है और इसको meter per second square से मन दिपला है तो यह आप kilogram meter per second square को Newton बोल सकते हैं क्योंकि यह आप unit kg और unit meter acceleration due to gravity यह आपका Newton हो गया और यह denominator में आपका meter क्यों आएगा तो यह unit rate of soil का यह आपका unit Newton per meter की हो जाएगा तो यह unit weight unit weight के बारे में हम देखे थे unit weight of soil gamma के बारे में उसके बाद हम उसी को case करके हम deal करते हैं इससे unit weight of water के बारे में जानेंगे unit weight of water को हम gamma w से denote करते हैं और it is the ratio of weight of water to the volume of water पता है unit weight of water को gamma w से denote करते हैं weight of water to the volume of water weight of water को mass of water से acceleration due to gravity से multiply कर देंगा उसके denominator में volume of water से divide कर रहें तो mass of water to the volume of water density of water हो जाएगा फिर unit weight of water gamma w ब्रावर rho w into j अब gamma w को हम निकालेंगे हैं कि minute weight water जो है वो कितना होता है density of water हम जानते हैं कि 1000 kg per meter की होता और acceleration due to gravity 9.81 meter per second square होता है इसी को multiply कर देंगे तो जीस तरह से हम newton के बारे में पिछले बार में बताए तो उसी को यूज करते हुए यहां भी आजाएगा 1000 into 9.82 multiply करेंगे तो 9810 newton per meter क्यों आएगा और इसी को अगर हम numerator और अगर दिया हुआ रहा तो ठीक है नहीं तो अगर अगर अब्जेक्टिव को को अगर हम सॉल्व कर रहे हैं तो गामा डबलो unit weight of water का बेलू 9.81 क्यों नीटर पर मीटर क्यों लेंगे और अगर हम सब्जेक्टिव क्यों को अगर डील कर रहे हैं तो उसको क्या कहा है उसको सॉल्व करने के आसान हो जाए इसलिए तो गामा डबलो का बेलू हम लोग 10 क्यों नीटर पर मीटर क्यों लेंगे जब हम सब्जेक्टिव क्यों को डील कर रहे होंगे उसी का बेसिक टर्म को जम ए और बी के टर्म में हम डील कर रहे हैं जिसको unit weight of water को डील किया उसके बाद हम बी तर्म में आते हैं bulk unit weight of soil स्वाइल का अब अगला तर्म में देखते हैं saturated unit weight of soil गामा सेट से इसको डिनोट करते हैं गामा सेट saturated unit of soil जो है वहता है weight of saturated soil to the volume of saturated soil का मतलब होगे आप volume of soil saturated soil means उसमें आपका water का भी वाइड में existence होगा और वेर का existence उसमें नहीं होगा और solid होगा इसलिए volume of saturated soil को volume of soil भी हम लोग बोलेंगे इसलिए यह जो है saturated soil गामा सेट जो हो जाता है ratio होता weight of saturated soil to the total volume of soil भी इसको हम लोग बोल सकते हैं अब अगला चर्म है dry unit of soil जिसको गामा ट्रा या गामा दी से हम लोग डिनोट करते हैं dry unit soil जो है it is the ratio of dry weight of soil to the dry volume of soil dry weight of soil का मतलब हो गया उसमें water का existence नहीं होगा सिर्फ solid का existence होगा और air का existence होगा water का existence होने के नहीं कारण नहीं होने के कारण dry weight of soil को हम लोग weight of solid भी बोल सकते हैं और dry volume of soil होने के कारण उसमें जो है सिर्फ और सिर्फ उसके soil sample के volume में सिर्फ जो है solid होगा और air होगा जो की dry form में होगा इसलिए उसको volume of soil भी हम लोग बोल सकते हैं dry gamma d is equal to weight of solid to the total volume of soil unit weight of solid जो है अगला तर्व हम लोग देते हैं जिसको गामा स से दिनोट करते हैं unit weight of solid gamma जो है ratio होता weight of solid to the volume of solid का इसको gamma s जो है इसमें सिर्फ और सिर्फ स्वाइल के structure में weight of solid लेंगे और volume of solid लेंगे इसमें नाहीं water से लेना देना है नाहीं air से लेना है सीर्फ और सीर्फ solid पर हम लोग इसमें consider करेंगा इसमें करेंगे